Good morning class class seventh में सभी बच्चों का स्वागत है। आज हम सभी लोग साइंस में पदार्थ की संरचना एवं प्रकृति के बारे में पढ़ेंगे। तो सर्वप्रथम हम पदार्थ की परिभाषा समझें कि पदार्थ वह होता है जो स्थान घेरता है, जिसमें भार होता है और जिसका ज्ञान हम अपनी इंद्रियों द्वारा कर सकते हैं, पदार्थ कहलाता है। जैसे लकड़ी, लोहा, जल इत्यादि। पदार्थ के निर्माण की मौलिक इकाई क्या होती है? परमाणु कहलाती है। पदार्थ के निर्माण की मौलिक इकाई क्या कहलाती है? परमाणु कहलाती है। ठीक है, अगली हेडिंग है पदार्थ की संरचना। पदार्थ की संरचना का सूक्ष्मतम कण क्या होता है? परमाणु कहलाता है। जो परमाणु स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता लेकिन रासायनिक अपक्रिया में भाग लेता है। परमाणु के बाद हम लोग पढ़ते हैं अणु। क्या पढ़ते हैं? अणु। ठीक है, इंग्लिश में कहते हैं इसको मॉलिक्यूल। दो या दो से अधिक परमाणु संयोग करके परमाणुओं का समूह बनाते हैं जिन्हें अणु कहा जाता है। अणु स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे पदार्थ की अवस्थाएँ। क्या पढ़ेंगे? पदार्थ की अवस्थाएँ। सामान्यतः पदार्थ की तीन अवस्थाएँ होती हैं। कितनी अवस्थाएँ होती हैं? तीन। कौन कौन सी? नंबर वन ठोस, सेकेंड द्रव, थर्ड गैस। ये तीनों पदार्थ की अवस्थाएँ होती हैं। तीनों अवस्थाओं को एक दूसरे में परिवर्तित किया जा सकता है। जैसे ठोस अवस्था, पदार्थ की ठोस अवस्था में कण अत्यंत क्या होते हैं? पास पास होते हैं, जिसके कारण उनके बीच अंतराणुक स्थान, अंतराणुक स्थान का मतलब होता है दो अणुओं के बीच का स्थान क्या होता है? कम होता है। ठोस अवस्था में जो कण होते हैं उनके बीच जो दूरी होती है क्या होती है? कम होती है। जैसा आप लोग देखते होंगे चित्र में, एक कण ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये, इसी प्रकार से बहुत से कण हैं। इन दो कणों के बीच आप देखते हो कितनी दूरियां कम है, स्थान बहुत कम है। ठीक है, दूसरी अवस्था से द्रव। द्रव पदार्थ की दूसरी अवस्था होती है। इसमें ठोस की अपेक्षा अधिक दूरी पर कण होते हैं, मतलब ठोस की अपेक्षा अधिक दूरी पर कण होते हैं। जैसा आप चित्र में देख रहे होंगे, एक कण ये है, दूसरा ये, इनके बीच दूरी भी क्या होती है? ठोस की अपेक्षा अधिक होती है। Thank you class.